Hello everyone, my name is Gargi Sharma and welcome to my YouTube channel once again. And Canada immigration ने बहुत सारे चेंजेस कर दिए और एकदम से कर दिए जिसका इम्पैक्ट इमिग्रेंट्स स्टूडेंट्स पे होने वाला है, ठीक है। मोस्टली तो ये न्यूज़ स्टूडेंट्स के लिए ही है जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी यहाँ पर हैं या फिर जो स्टूडेंट्स आने की यहाँ पर तैयारी कर रहे हैं। जितना पहले इजी था Canada आना उतना अब नहीं रहा है, क्योंकि Canada के हालात पहले जैसे नहीं रहे हैं। ना तो यहाँ पर जॉब्स हैं, ना यहाँ पर हाउसिंग है। तो इसीलिए बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो ये Canada immigration ने जो भी अपने रूल्स नए निकाले हैं। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करते हैं वीडियो और बात करते हैं कि कौन कौन से रूल्स जो हैं वो अपडेट हुए हैं। तो सबसे पहला जो चेंज आया वो बहुत ही ड्रास्टिक चेंज आया, जिसमें एक्चुअली जो जेन्युइन स्टूडेंट्स थे, जेन्युइन इमिग्रेंट्स थे, उनके लिए ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है। बट हाँ, जैसे अपने इंडिया में या फिर और कंट्रीज़ में कॉन्ट्रैक्ट मैरिजेस हो जाती थी और फिर लड़का या लड़की यहाँ पर आके पीआर हो जाते थे, तो वैसा अब सीन नहीं रहा है। तो जो spousal open work permit है वो अब सिर्फ उन्हीं को मिलेगा जो यहाँ पर मास्टर्स डिग्री या फिर ग्रेजुएट डिग्री या फिर डॉक्टरेट करने आ रहे हैं। जैसे पहले स्टूडेंट्स क्या होता था, प्लस टू के बाद यहाँ पर डिप्लोमा करके आ जाते थे एंड उसके बाद अपने स्पाउस को यहाँ पर बुला लेते थे, तो वो सीन अब नहीं रहा है। The spouse open work permit is only eligible for those who are doing masters और डॉक्टरेट डिग्री इन Canada. तो ये वाली चीज़ रूल तो सही है, बट लेकिन जो एक्चुअल स्टूडेंट्स थे, जो एक्चुअल मैरिड कपल्स हैं जिन्होंने प्लस टू करके या फिर यहाँ पर डिप्लोमा करने आ रहे हैं ग्रेजुएशन के बाद भी, तो वो वो तो जेन्युइन थे, बट क्या कर सकते हैं, Canada immigration ने ये जो चेंज किया है वो ड्रास्टिक चेंज किया है। तो मेक श्योर अगर आप प्लस टू करके अगर आप मैरिड हो और ये सोच रहे हो कि आप जाके वहाँ पर स्टडी करोगे और आप अपने स्पाउस को बुला लोगे, तो अब ऐसा नहीं होने वाला है और ये इम्पैक्ट करेगा 2024 सितंबर इनटेक के बाद। सो मेक श्योर आप अपनी रिसर्च कर लीजिए, आप किसी भी एजेंट के चक्कर में ना फंसे कि आपका स्पाउस वहाँ चला जाएगा। जो नेक्स्ट चेंज Canada गवर्नमेंट की तरफ से हुआ है वो हुआ है मार्क मिलर, Canada का जो immigration मिनिस्टर है उसने किया है capping on the study visas, ठीक है। जैसे कि मोस्टली लोगों को पता होगा कि पिछले साल 2023 में अकॉर्डिंग टू सीआईसी रिपोर्ट्स बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, अराउंड वन मिलियन, दस लाख के करीब यहाँ पर इमिग्रेंट्स आए हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर ना तो जॉब्स हैं ना और जो हाउसिंग है वो बहुत एक्सपेंसिव हो गई है, बच्चों के पास जॉब्स नहीं है। इसलिए ये स्टेप लिया गया है कि जो इस साल बच्चे आएंगे वो अप्रॉक्सीमेटली साढ़े तीन लाख के करीब आएंगे, जिसकी जो इन्होंने बिल्कुल कैपिंग डिक्रीज करके 35% डिक्रीज कर दी है। I think this is good initiative taken by the Canadian immigration. तो अब जो study visa होंगे वो स्टूडेंट्स के वो बहुत ही कम अमाउंट में होंगे एंड डिपेंड करेगा आप कौन से इंस्टीट्यूशन में एडमिशन ले रहे हो, डिपेंड करेगा आपके मार्क्स क्या हैं, तो उसके फैक्टर्स जो हैं वो सब फैक्टर्स देखकर उसके बाद ही आपको जो है वो study permit मिलेगा। और यस, अनदर स्टेप, अगर आप किसी भी प्रोविंस में आ रहे हो, अनदर स्टेप जो आपको अपनी स्टडी वीज़ा एप्लीकेशन के साथ लगाना है वो है लेटर ऑफ अटेस्टेशन। पहले ये नहीं होता था, बट अब आप किसी भी प्रोविंस में, किसी भी यूनिवर्सिटी में या कॉलेज में जा रहे हो तो आपको प्रोविंस की तरफ से एक लेटर ऑफ अटेस्टेशन लेना पड़ेगा जो कि आपको study permit एप्लीकेशन के साथ लगाना होगा। अगर वो अप्रूव होगा तभी आपका वीज़ा अप्रूव होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो ये भी एक Major चेंज है जिसमें अब स्टूडेंट्स के जो वीज़ा होंगे स्टडी वीज़ा के वो बहुत कम हो जाएंगे। बट एक्चुअली Canada को ये चीज़ की बहुत ज़रूरत थी क्योंकि बहुत ज़्यादा इमिग्रेंट्स हो चुके हैं यहाँ पर। एंड यार टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, these are just temporary changes for two years. वो सिर्फ देख रहे हैं कि ऐसा करने से क्या रिजल्ट होता है। तो जो भी आगे के चेंजेस आएंगे हम आपको अपडेट करते रहेंगे। तो वीडियो को लाइक कर दिया करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि Canada की जितनी भी immigration वीडियोस हैं आपको दिखती रहे। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। तो नेक्स्ट जो Major चेंज आया है अकॉर्डिंग टू मी वो है पोस्ट ग्रेजुएशन work permit को लेकर। Post graduation work permit mostly सबको पता होता है कि जब हम यहाँ पर स्टडी करने आते हैं उसके बाद हमको यहाँ पर work permit मिलता है। तो सबसे पहले आपको क्या ध्यान रखना है कि जिस भी आप कॉलेज या यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर रहे हो, मेक श्योर वो पब्लिक हो और डीएलआई अप्रूव्ड हो। अगर आपको डीएलआई का नहीं पता, it is designated learning institution list. मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे वीडियो बनाई है, आप वहां पर जाकर देख सकते हो कि डेजिग्नेटेड लर्निंग इंस्टीट्यूशन क्या होता है। अगर आप जिस भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर रहे हो वो डीएलआई अप्रूव्ड है और वो पब्लिक है, then you are good to go. लेकिन पहले क्या होता था कि अगर आप प्राइवेट कॉलेज में भी जा रहे हो, अगर आपका प्राइवेट कॉलेज पब्लिक कॉलेज का करिकुलम पढ़ा रहा है और एक एग्रीमेंट भी लिया हुआ है, ठीक है, डीएलआई अप्रूव्ड का, तो आपको पोस्ट ग्रेजुएट work permit मिलता था। बट अब ऐसा नहीं होगा। द रीजन बिहाइंड दैट, क्योंकि प्राइवेट कॉलेजेस, पिछले साल आपने न्यूज़ सुनी होंगी, काफ़ी कॉलेजेस बंद हुए हैं, प्राइवेट कॉलेजेस छोटे छोटे कमरों में बना दिए हैं, दो तीन कमरों में, और उन्होंने बच्चों को बहुत एक्सप्लॉइट किया है और Canada एजुकेशन सिस्टम को भी बहुत एक्सप्लॉइट किया है। बहुत बहुत सारी फीसें ली हैं बच्चों से, उसके बाद फेल भी कर देते थे ताकि उनके पास एक्स्ट्रा फीस आए। तो अब ऐसा नहीं होगा। तो अब जब भी आप अपना Canada वीज़ा अप्लाई कर रहे हो, स्टडी वीज़ा अप्लाई कर रहे हो, मेक श्योर कि आपका जो इंस्टीट्यूशन है वो पब्लिक हो और डीएलआई अप्रूव्ड हो। तो इस बात का पक्का ध्यान रखना, अदरवाइज आप प्रॉब्लम में फंस सकते हो। सो आई होप आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी कि कौन कौन से रूल्स हैं और आपको क्या क्या स्टेप्स लेने हैं स्टडी वीज़ा अप्लाई करने के लिए, क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। अगर आपको स्टिल कोई डाउट है, कोई भी आपको कंसर्न है, you can ask me in the comment section, I would be happy to answer you. और जाने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो अच्छी लगी है, कंटेंट अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो मोर वीडियोस देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, take care and stay healthy. Bye bye.